खाद का वावनी से 15-20 दिन पहले डालनू चाहेजे क्योंकि गोबर खाद में छोटा-छोटा मीत्र जीव रहे जो फसल का बढ़ावना में मदद करे पर खाद का जल्दी डाल दे तो गहाम का कारण जीव मरी जाए खाद का अच्छो से फैलावनू चाहेजे ताकि सगला पोदाने के बराबर खुराक मिली सके जेका से फसल की बढ़वार का साथ फसल अच्छी पकी सके खाद फैलावना का बाद दुरावन बख्खर चलावनू चाहेजे पेलो बख्खर हमने फाटा दसया साप करने के लिए चला है तो बादवा भी होना लगया ठंडी ठंडी हवा चलना लगया तो अब खाद फेकिन बख्खर चली रहे खाद हमेशा बोड़ी से पंद्रा बीज दिन पेले डलना चीए अगर ज्यादा पेले डल जाए तुक में चोटा चोटा जीव जनतुरे वो मर जाए कि जिक से अब हमने खाद डाल दिया और खाद डालें पक्खर चली रहे हैं अब कि अब कि अब कि अब कर गेर नासी फाटा यह चाई जाई बीज अच्चे ओंग उदीने लग फसल अच्ची पाकर सभी किसार नके खेट की साप सपय करते करते अपनी मेर भी साप कर लेंची ताकि ओक में कई टीड़ा अगेरा इलिव अगेरा रे तो फसल परनी जाए मेर साप रेगे तो फसल परनी जाएगा खेट का अच्छो सजोतनों चाईजे ताकि कच्रो पूरो निकली जाए कच्रो अच्छो सब बिणिन साप करनों चाईजे और बखर दुरान चलावनों चाईजे जेका सब बचेल कच्रो भी निकली जाए खाद का वावनी साप 15-20 दिन पहले डालनों चाईजे क्योंकि गोबर खाद में छोटा छोटा मीत्र जीव रहे जो फसल का बढ़ावना में मदद कर पर खाद का जल्दी डाल दे तो गहाम का कारण जीव मरी जाए खाद फैलावना का बाद दुरावन बखर चलावनों चाईजे खेत का सई टेम पर तयार करनों चाईजे ताकि उदी की समस्या कम हुई सके